Hi everyone, my name is Shahbaz Ali. Welcome back to my channel Tata Steel Vocation Training. Friends, इस वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिक रीजनिंग के बारे में बताने वाला हूँ जो काफ़ी बार आ चुके हैं Tata Steel AEP aspiring engineering programme exams के लिए। देखिए, जितने भी इस वीडियो में क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है, ऐसा नहीं कि सेम क्वेश्चन आ सकते हैं, बस हाँ इस पैटर्न के क्वेश्चन ही आते हैं। तो जितना भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ उसको तो याद ज़रूर करना, उसे सीखना भी किस तरीके से ये सब बनता है, उस क्वेश्चन के जितना भी ट्रिक है वो सारे चीज़ को सॉल्व करके वैसे ही क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करना, ठीक है। मेरा मकसद यही रहेगा इस वीडियो को बनाने का, ताकि आप लोगों का प्रैक्टिस भी अच्छे से हो जाए Tata Steel AEP का एग्जाम के लिए, ठीक है। देखिए, पहला question without wasting time start our lecture. देखिए, पहला क्वेश्चन क्या पूछेगा आपसे कि मल्लर इज टू काउ। अब यहाँ पर ही आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर जो मल्लर है वो बीच में थोड़ा सा ये, आ, ये डॉट आता है, ठीक है। तो मल्लर इज टू को आपको यहाँ पे रिलेट करना है, काउ क्या है मल्लर का, तो डिफरेंट ऑप्शन है आपको यहाँ पे देख सकते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों है, ठीक है। Dachshund is to dog, goat is to lamb, goat is to lamb and mule is to horse. अब इसका मतलब होता क्या है, पहले आपको ये जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर ही ऑप्शन जो है इसका आंसर ए नंबर है, means dachshund is to dog. अब ये डैशर्ट क्या है, ये टाइप है किसका, डॉग ब्रीड का। तो मल्लर भी क्या है, एक किसका टाइप है, काउ का। तो आपको यहाँ पर काउ का टाइप, उसका ब्रीड के बारे में पढ़ाई करना पड़ेगा, एनिमल्स के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ाई करना पड़ेगा कि काउ का बच्चा क्या होता है, कभी कभी बच्चा भी रिलेट कर दिया जाता है, ठीक है, काउ का काफ होता है। तो इस तरीके से आपको ऐसा कुछ क्वेश्चन ही आपसे पूछेंगे, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, सेकंड क्वेश्चन क्या है, नंबर सीरीज। हाँ, नंबर सीरीज से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। नंबर सीरीज ज़्यादा हार्ड नहीं होते, बट हाँ अगर आप करोगे दस क्वेश्चन बीस क्वेश्चन करोगे तो उस क्वेश्चन के रिकॉर्डिंग सेम टाइप का पैटर्न आपको यहाँ पर ही दिख जाएगा। तो इस नंबर सीरीज में आपको क्या निकालना है, नेक्स्ट वैल्यू निकालना है। और नेक्स्ट क्या है, पहले नंबर पे यहाँ पर ही क्वेश्चन मार्क दिया है, ठीक है। यहाँ पर जो सेकंड नंबर क्वेश्चन है, in the number series what number should come next, ठीक है, seven ten six eleven eight twelve. अब यहाँ पर पूछा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्या नंबर आएगा, ठीक है। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से पैटर्न है, क्या आपको पता लग रहा है यहाँ पर ही सात दस छः ग्यारह आठ बारह। यहाँ पर ही आप देखो, एक चीज़ देखो, यहाँ पे सात है तो फिर छः हो जा रहा है, फिर यहाँ पे आठ हो रहा है। मैं यहाँ पर इसका आंसर दिखाई दूँ ताकि आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम ना पड़े। देखिए इसका जो आंसर है फोर्टीन है। अब फोर्टीन आया कैसे वो आप देखिए, the next number in the series is fourteen answer है। The series is following the pattern adding three, पहले हम थ्री को ऐड कर रहे हैं, फिर चार को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं दूसरे में, फिर तीन को ऐड कर रहे हैं, चार सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। देख लिया जाए सही है कि नहीं। तो चलिए पहले हम क्या करें, तीन ऐड कर रहे हैं, तो सात में से तीन ऐड कर रहे हैं हम लोग, तो क्या आ रहा है, दस आ रहा है, ठीक है। फिर दस में से हम दूसरा नंबर पे क्या चार सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो आ रहा है छः, छः आ गया। फिर छः में से हम लोग तीन ऐड कर रहे हैं तो आ रहा है मेरा नौ। बट यहाँ पर ही छः में से हम छः में से चार ऐड कर रहे हैं, तीन ऐड कर छः तीन नौ, इस तरीके से पैटर्न। फिर बारह जो है लास्ट में, अगर यहाँ पर ही हम लोग एक मिनट, ट्वेल्व लास्ट में है और एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब इसमें हम तीन ऐड करेंगे और चार सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो तीन ऐड करेंगे, बारह तेरह चौदह पंद्रह आना चाहिए इसका आंसर। अगर तीन ऐड कर रहे हैं तो इसका चौदह नहीं आएगा फ्रेंड्स, इसका I think इसका जो ऑप्शन है सेकेंड नंबर पे है पंद्रह आना चाहिए, क्योंकि बारह में तीन ऐड कर रहे हैं ना, तो तीन ऐड करेंगे तो पंद्रह आएगा, ठीक है। तो कभी कभी मिस्टेक हो जाता है, नो प्रॉब्लम अबाउट that. इस तरीके से ही पैटर्न आएंगे आपको, so don't worry. Third question, third question भी काफ़ी इजी है, लेकिन इस तरीके से पैटर्न आपको आ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर फिर वही चीज़ बोला है, वहाँ पर नंबर्स का था, अभी क्या है लेटर्स का है, तो लेटर्स का भी आ सकता है कि क्या होगा आगे। जैसे यहाँ पर क्या है कि पहला है आर, ठीक है, then you है, then ए है, then D है। अब इस पैटर्न में जो लास्ट नंबर होगा, मीन्स लास्ट लेटर क्या आएगा वो आपको बताना, ठीक है। इसका आंसर आप मैं बता देता हूँ, इसका आंसर जो आई है किस तरीके से आ रहा है वो आप प्लीज़ यहाँ पे देख लें किस तरीके से वो चीज़ पैटर्न फॉलो कर रहा है, तो आपको एक अंडरस्टैंडिंग लेवल मिल जाएगा, ठीक है, अंडरस्टूड। फोर्थ क्वेश्चन पे देख लेते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या है कि if the seventh day of a month is three days earlier than Friday, ठीक है, तो then what day will be on the nineteenth day of month. यहाँ पर ही कैलेंडर का भी कुछ क्वेश्चन आते हैं, तो कैलेंडर चैप्टर में से एक बार ज़रूर पढ़ाई कर लेना कैलेंडर से, तो ये क्वेश्चन आप इजीली बना सके। इसका जो आंसर है संडे आएगा, ठीक है। फोर्थ का हो गया। फिफ्थ का देखिए, फिफ्थ का क्या है कि फिफ्थ का रिलेट करना पड़ेगा। फिफ्थ का कुछ ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं जो रिलेटेड होते हैं। जैसे यहाँ पे क्या रिलेट कर रहा है, अर्न जो है वो रिलेट हो रहा है रेन से, बॉन्ड जो है वो रिलेट कर रहा है एन ओ डी बी से, ठीक है। इन the same way उसी तरीके से टीयर जो है वो रिलेट क्या करेगा, समझिए। अब यहाँ देखिए अर्न जो है वो क्या कर रहा है, रेन कर रहा है, तो ई ए आर एन, और आर पहले आ रहा है, ए तो वही पोजीशन पे है, एन जो लास्ट में है वो थर्ड पे आ रहा है और लास्ट वाला पहले आ रहा है, ठीक है। तो बॉन्ड में भी सेम हो रहा है। तो अर्न, तो मेरे को करना क्या है, टीयर करना। अब टीयर का हम करते हैं यहाँ पर ही, ठीक है। जो हमारा देखिए अर्न में देखिए आर जो है थर्ड नंबर पे फर्स्ट आ रहा है, तो थर्ड नंबर पे यहाँ पर ही ए है, तो ए को हम पहले लिख देते हैं। दूसरा क्या है, ए, ए कहाँ जा रहा है, ए मेरा बीच में, सेकंड वाला सेम रहा है, तो सेकंड में टीयर में जो है ये वाला पार्ट सेम है। अर्न में देखिए, इसमें देखिए आप आर जो है वो हो गया, ठीक है, और क्या है मेरा ई, ई कहाँ गया, लास्ट में गया, मीन्स जो लास्ट वाला है वो मेरा लास्ट में ही रहेगा। अब बचा क्या है मेरा टीयर में, टी बच गया, तो ए ई टी आर हो जाएगा। ए ई टी आर इसका आंसर है। देखिए ए ई टी आर कहाँ गया, A E R T, sorry, ये होगा इसका answer A E R T. ठीक है, इस तरीके से आपको तो चेंज करने पड़ेंगे, लेकिन स्पीड में करना पड़ेगा आपको। काफ़ी मैं धीरे धीरे बता रहा हूँ आपको, इसका मतलब ये नहीं है कि धीरे धीरे करना, लेकिन आप कोशिश करोगे, प्रैक्टिस करोगे तो आपको एक समझ आएगा कि किस तरीके से चेंज करना। सेम ऐसे क्वेश्चन है, देखिए सिक्स नंबर पे peak is to mountain, peak is to mountain, dash is to house, क्या होगा? अब यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा, जो माउंटेन होता है, माउंटेन, माउंटेन में क्या बोल रहा है, ये पीक बोल रहा है, मतलब सबसे ऊपर का भाग बता रहा है कोई भी चीज़ का, मतलब माउंटेन का सबसे ऊपर भाग क्या है, पीक। तो हाउस मतलब घर के, घर का ऊपर क्या होता है, रूफ होता है, छत होता है। अभी तो इसमें छत नहीं, लेकिन इसको छत ही बोलेंगे एक तरीके से, तो छत होता है, तो इसका आंसर छत होगा, रूफ। ठीक है, समझ गए आप किस तरीके से आपको रिलेट करना है। सेवन्थ क्वेश्चन, सेवन्थ में क्या है कि आपको कुछ लेटर्स दे दिए रहेंगे, ठीक है, आपको नेक्स्ट बताना है कि नेक्स्ट तीन डिज-, तीन डिज-, तीन लेटर्स क्या होना है। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखिए A B X E F T M N L, तो ए बी सही है, A B E F M N, M N, इसका आंसर मैं दिखा देता हूँ। इसका जो आंसर है वो नन ऑफ the above है, मतलब इसमें से कोई नहीं है। अगर आपको इसमें लगता है कि कोई क्वेश्चन आ रहा है इसमें से, तो आप रिलेट, इसका क्वेश्चन आपको कैसे बनाना है मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से बनाना। ये सब क्वेश्चन आता है ना, तो प्लीज़ एक रफ शीट में पूरा ए बी सी डी ऐसे करके लिख लेना, A B C D E, ठीक है, एक से पाँच तक लिख देना यहाँ पर ही ऐसे करके। फिर यहाँ पर ही F A B C D E F G H I ऐसे करके लिख देना। फिर यहाँ पर ही छः से लेकर ग्यारह तक कर देना। तो पाँच पाँच का आप A B C D column बना के लिखना, तो ये चीज़ बनाने में ईजी हो जाएगा आपको। वैसे ही प्रैक्टिस करना, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो फटाफट ए बी सी डी पूरा लिख लेना, फिर उसे रिलेट कर देना, तो कम टाइम में आपका बन जाएगा। एट क्वेश्चन, एट क्वेश्चन में क्या है, सेम वैसे ही पैटर्न है। आपको पैटर्न में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि अ, अरे बहुत हार्ड है, छोड़ दिया जाए, लेकिन ये सब हार्ड नहीं होता, काफ़ी ईजी होता है, लेकिन थोड़ा बहुत दिमाग शांत रख के ट्रिक लगाना पड़ता है। ठीक है, तो इस चीज़ को आप ज़्यादा प्रैक्टिस करो ताकि आपका ट्रिक ज़्यादा स्टार्ट हो जाए, मतलब सब क्वेश्चन को सॉल्व करना ईजी हो जाए। ठीक है, अब यहाँ भी देख सकते हो कि यहाँ पर एट क्वेश्चन में क्या है कि one two double one two, second में क्या है two three double two three, third में क्या है three four double three four. अब फोर्थ में क्या आएगा, अब यहाँ देखो one two double one two है, फिर two three double two three, one का क्या होएगा टू हो जा रहा, ठीक है, टू का क्या हो रहा है थ्री हो रहा है, फिर वन का टू, मतलब सब में एक एक ऐड हो रहा है। अब लास्ट में नंबर में क्या है इसमें three four double three four, मतलब होगा फोर फाइव, थ्री का फोर आएगा, थ्री का फोर आएगा, फोर का फाइव आएगा, ये मेरा आंसर आएगा। इसमें ऑप्शन देखिए four five double four five, four five double four five, ये वाला आंसर मीन्स लास्ट वाला four five double four five, इसका answer four five double four five, यही आंसर है इसका। ठीक है, मैं तो कोई क्वेश्चन बनाऊँ मुझे आंसर पता है, लेकिन आपको बताने के लिए मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, इस तरीके से आपको निकालना पड़ेगा। ठीक है, समझ गए आप किस तरीके से क्वेश्चन पैटर्न है। काफ़ी क्वेश्चन मैं यहाँ पे नहीं दिया हूँ, आठ ही क्वेश्चन है आपको प्रैक्टिस करवाने के लिए। ऐसा नहीं कि जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसको ही देख के आप याद करो, डेफिनेटली याद करो, बट जो क्वेश्चन मैं लेके आ रहा हूँ यूट्यूब में जो आप देख पा रहे हो, उस क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा आप सर्च करो और उसी पैटर्न में ज़्यादा से ज़्यादा बनाओ। इंडिया बिक्स करके है, इंडिया, इंडिया बिक्स करके एक साइट है, वहाँ पर ही जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हो रीजनिंग का। तो वहाँ से भी क्वेश्चन काफ़ी आ जाते हैं। इंडिया बिक्स करके आप वहाँ पे जाके काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। बाकी तो मैं यहाँ पर ही आपको लोगों के लिए वीडियोस बना रहा हूँ ताकि आपको एक समझ आए किस तरीके से क्वेश्चन आता है टाटा AEP के। काफ़ी ईजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं होगा, don't worry about that, आप लोगों का एग्जाम परफेक्टली आएगा। बट हाँ, आप लोगों का प्रैक्टिस is important, practice करना पड़ेगा आपको। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई, अ, Telegram में ज्वाइन नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day. और जो भी डाउट हो प्लीज़ मुझे कमेंट करना या फिर Telegram में मैसेज कर सकते हो, उस रिगार्डिंग मैं आपको सॉल्व करके दे दूँगा।